हाई वेलकम टू माई चैनल पूटिफुल इजी लाइफ आज मैं आपको मुलतानी विट्टी के फायदे बताने वाली हूँ जिससे आप अपनी स्किन के लिए किसी भी प्रॉबलम के लिए आप इसे यूज कर सकते हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आपको इसे कैसे और कभी यूज करना है तो सबसे पहले अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ओयली है और आपकी स्किन पर कोई भी मेक अप करने पर अच्छा नहीं लग रहा है तो आपको मेक अप करने से 15 मिनट या आदे घंटे पहले आपको अपने फेस पे मुलताने मिटी फेस पैक लगाना है जिसे लगाने के लिए आपको कुछ नहीं चाहिए सिर्फ गुलाब जल और मुलताने मिटी आप इन दोनों को मिक्स करें और अपने फेस पे लगाएं और अगर आपकी स्किन बहुत ही डल बेजान से दिख रही है और आप मेक अप करते हैं तो आपकी फेस पे मेक अप भी कुछ अच्छा नहीं लगता है तो इसके लिए भी आपको करना ये होगा कि आपको मुलतानी मिटी में शहेत और टेमाटर दोनों मिला के अच्छे से पेश्ट बनाना है और इससे 30 मिनट के लिए अपने फेस पे अप्लाई करना है इससे आपका मेक अप बहुत ही अच्छा दिखेगा अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा जिद्धी जिद्धी जिसे बोलते हैं पिमपल्स उसके निशान है वो जाने का नाम ही नहीं ले रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ मुलतानी मिट्टी फेस पैक में आपको एक चमच या फिर नीम और या फिर पुदीन है दोनों में जो आपके पास से आप उसे मिला कर अपने फेस पे लगा सकते हैं और अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा डड़ स्किन है जिसके लेयर जल्दी निकलती नहीं है बहुत ही मुश्किल से जाती है इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ आपको अपने पैक में मुलतानी मिट्टी और आपको इसमें दूसरी चीज जो मिलानी है वो है पपाया यानि की पपीता इसके गुदे को आपको उसमें अच्छे से मिलाना है और इसे अपने फेस पे लगाना है फिर आपको याद रखना है कि आपको अपने फेस को गर्म पानी से ही फेश्वास करना चाहिए और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा जोडियां आती जा रही है इसके लिए आपको शहद और इसमें आपको जो दूसरी चीज मिलानी है वो है अलो विरज जल्ग दही और एग आपको इन चारों चीजों को अच्छे से मुन्ताने मिट्टी में मिलाना है फिर इसे अपने फेस पेस पेसे से फेस पैक को लगा लेना है इस को आप 30 मिनट भी लगा सकते हैं और अगर हो सके तो आप इसे हफते में 2-3 बार लगाएं अगर आपकी स्किन पर प्रॉब्लम बहुत जादा है तो आप इसे एक हफते तक यूज करें फिर आप इसे मन्त में 2-3 बार भी यूज कर सकते हैं तो ऐसे ही मैं आपको अच्छे-च पैक्स और हेर की जानकारी देती रहोंगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगती हैं तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें पासी में बने बेल आइकन पर प्रस करना बिल्कुल भी ना बोलें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नॉट यहां फाइदय हैं तो ऐसे ही आप मेरी वीडियो को देखते रहे और प्यार दें रहे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे रगती है तो आप इसे श्यरी कर सकते हैं और एक और बात प्रेंट्ट आप इस फेस्पैक को अगर कोई भी पराब्लम आप सिकिन पे नहीं है